यूपी में विधान परिश्रत की पांच सीटों पर होगा चुनाओ चुनाओ के लिए नमांकर नास्तिश होगा शुरूर तीन खंड इसनातक और दो खंड सक्षिंग निर्वाचन शेत्रों के लिए होगा चुनाओ पांच MLC विधायकों का कारिकाल 12 फर्वरी 2023 को हो रहा है समाप्त निर्वाचन के दिसूचना पांच जन्वरी को होगी जारी तीस जन्वरी को पांच सीट्यों पर होगा मतदान दो फर्वरी को होगी मतगरना यूपी में विधान परिशत की पांच सीट्यों पर होगा चुनाओ चुनाओ के लिए नमांगर नाज से होगा शुरू तीन खंड असनातक और दो खंड सच्छक नर्वाचन शेत्रों के लिए होगा चुनाओ और इस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जोड़ेंगे गौरव गौरव देखा जाये चाहे प्रदेश की बात करें या देश की बात करें हर तरफ चुनाओी महौल क्या कहना चाहेंगे प्रदेश की बात करें तो कहीं नहीं देश में हमेशा देखते हमकी महौल चुनाओी बना रहता है प्रदेश की बात करें तो सब्सक्राइब लुक्सवा स्वीट होने की चलते हैं यहां भी हमेशा महौल चुनाओी बना रहता है और बिर्देश की सीटों पर यहां पर चुनाओ के लिए आज घोज़ना होगी और जिसके तहट यहां पर आज से नामंकन शुरू होगा बार खंड स्वाइब लुक्ता बोराज इसके लिए भाश्पा और दोनों ही यहां पर मैदान में हैं और पूरी रड़नीती के साथ यहां पर अपने पिक्तासी इतारेंगी तो कहीं ना कहीं देश महाल चुनाओ भी है निकाही चुनाओ होने ते हाला कि हाई कोड के दखल के बा सब्सक्राइब देखा तो सपा की क्या कुछ तैयारी है इसको लेकर कि सब्सक्राइब फिराल एक ही अभी पित्यासी की नाम की गोजण की यह सिपताव यादाव जो की बरेली और बरेली मुरारबार जो खंड से चक से वहां से आपना करेंगी जहां सब्सक्राइब जो की पूप साथ संग अडेश रहे हैं उनके नाम पर मोहल लगे दो और नाम की चर्चा चल लए अगर बीजेपी की बार कर देए बीजेपी भी यहां पर अपने नामों की यहां पर लगा चर्चा चल लए देबन पताप सिंग अरो पात है कि जैपाल सब्सक्राइब जानकारी के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद आपका गवर्ण सब्सक्राइब जानकारी के लिए श्यादाओं का दिल्ली दौरा सपा पिश्रावर्ग प्रकोष्ट अध्यक्ष राजपाल कश्यप से के मुलाकार OBC आरक्षड मामले की पैरवी कोले कर अखलेश से चर्चा आरक्षड मामले पर आगे की रन्नीती पर बाचीत सब्सक्राइब जानकारी के लिए श्यादाओं का दिल्ली दौरा सपा पिश्रावर्ग प्रकोष्ट अध्यक्ष राजपाल कश्यपने के मुलाकार OBC आरक्षड मामले की पैरवी कोले कर अखलेश से चर्चा आरक्षड मामले पर आगे की रन्नीती पर बाचीत सब्सक्राइब जानकारी के लिए श्यादाओं का दिल्ली दौरा सब्सक्राइब जानकार पिश्डावर्ग प्रकोष्ट अध्यक्ष राजपाल कश्यपने की मुलाकार OBC आरक्षड मामले की पैरवी कोले कर अखलेश से चर्चा आरक्षर मामले पर आगे की रनीती पर बात चीत सपा मुख्या खिलेश यादव काज दिली दोरा सपा पिश्रा वर्ग प्रकोश अध्यक चुराजपाल कश्प से की मुलाखाद बता दे कि ओबी से आरक्षर मामले की पैरवी को लेखर आखिलेश उससे चरचा आरक्षर मामले पर आगे की रनीती पर बात चीत सपा मुख्या खिलेश यादव काज दिली दोरा सपा पिश्रा वर्ग प्रकोश अध्यक चुराजपाल कश्प से की मुलाखाद बता दे कि ओबी से आरक्षर मामले की पैरवी को लेखर आखिलेश से चरचा आरक्षर मामले पर आगे की रनीती पर बात चीत और इस ख़बर पैदी जानकारी के लिए हमारे साथ जुडेंगे बभांशो बभांशो देखा जाए तो आज सपा मुख्या खले श्यादों का दिल्ली दौरा है ओबी से आरक्षर मामले को लेकर जी नंदनी आपको बता दे ओबी सी आरक्षर मामले को लेकर समझवादी पर्टी की तरफ से अब देखा जाए तो कहीं ना कहीं कि समझवादी पार्टी के पिछवाद के अध्यक्ष राजपाल कस्यप और समझवादी पार्टी के अध्यक्ष राष्ट्वी अध्यक्ष अखिलेश यादव आज दिल्ली दर्वा पहुंचे हो वहां वह सुपीम कोट में जाकर एक अपील डायर करेंगे जिसमें साफ तो से जो पिछवा आरक्षन है उसके बगएर चुनाव ना कराए जाए वाक्सपाल कस्यप ने साफ तोर से जब वह दिल्ली निकल नहीं तो उससे पहले अपने मीडिया बाइट्समून ने कहा है कि ओवी सी आरक्षन के बगएर चुनाव ना हो और यह सम्विधान के खिलाफ ह इसके लिए हम उपर के दर्वादे खट खटाएंगे आपको बताएं कि कही ना कहीं देखा जाए तो ओवी सी आरक्षन का मामला उत्तर प्रदेश का जो सियासी घमसान है उसको कहीं ना कहीं गती दे रहा है बात की जाए तो अभी हाल फिलहाल में जब हाई कोर्ट का फैसल कि अगर बात करें तो किस से क्या व्योस्ता की जाएगी बात की जा तो क्या फिर से ट्रिपल लेयर टेस्ट कराए जाएगा या फिर से जो ओवी सी आरक्षन का है उसके लिए फिर से नए तरीके से मॉनिट्विंग की जाएगी वह आने वाले दिन में पता चलेगा मगर की अगर आएं के बगेर चुनाओ होता है तो कही ना कहीं सम्ध्वался है उसका हनन है और साथ ही इसके बगाएर चुनाओ कराना जो पिछबा वर्ग है और साथ ही जो OBC वर्व के लोग हैं उनके साथ कही ना कही उनके जो मूलभूत उनके तंत्र है उसके साथ नुक्सान होगा जी तो क्या सपा आगे भी OBC मामले को ले कर कोई और नीती बना सकती है जी अगर बात की जाए तो अगर देखे नंदनी तो भारती जंता पार्टी जब सत्ता में आई तो OBC का अच्छा खासा समर्थन मिला था OBC वोट बैंक का उसी को लेकर कही ना कहीँ समझवादी पार्टी भी अब इस बात को कह रही है कि हम इस अब सरक से लेकर और संसत्त करने के लिए तैयार है अगर OBC के साथ सही फैसले नहीं दिये गए उनके हक नहीं दिये गए तो हम उनके साथ खरे है तो कही ना कही देखा जाए तो भारती जनता पार्टी का जो कोर रोटर है उसके साथ से हमारी को तयार है समझवादी पार्टी आने वाले दिनों में देखा जाए तो माना ये जा रहा है कि मार्च के बाद चुनाओ होंगे वो आने वाले दिनों में देखने वाली बात होगी कि कोट इस पर क्या फैसला सुनाता है मगर पूरी तरह से टिपल लेयर टेस्ट ओवी सी आरक्षन सभी चीजों को लेकर चलना होगा और कहीं न कहीं देखें तो इसको लेकर अब भारती जनता पार्टी जहां एक तरफ अपनी पैरवी कर भी है समझवादी पार्टी भी इसमे कवेभांशू हल्दवानी अतिक्रमण मामले पर आज सुनवाई अतिक्रमण मामले में सुप्रीम कोट करेगा आज सुनवाई हाई कोट ने अतिक्रमण हटाने का दिया था आदेश रेल्वी की जमीन पर अतिक्रमण को तोड़ा जाना है पड़ी ख़बर हल्दवानी से है जहां हल्दवानी में हजारों घरों में चलेगी जेसी भी हल्दवानी अतिक्रमण मामले में सुप्रीम कोट करेगा आज सुनवाई और इस खबर पर दजिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे गवरव सुप्रीम कोट में आज हल्दवानी अतिक्रमण मामले पर आज सुनवाई की जाएगी बिल्कुर नंजरी यह मामला फिराल बहुत सरकर्मी बना हुआ है और मामले कारण यह है कि कई तसकों से वहां काबिज लोगों को अब हटाने का आदेश हाई कोट ने आदेश दिया था और कहा था कि दो देशनल दो किलिमीटर पहले यहां लबा 78 एकड़ पहली गफूर बस् देशा इसके पर दो मंदर भी स्कूल भी है सकंड़ी सब्सक्राइब करता है चंच परण गाए तो बार करें हवाला वालत धी मीदेने हाई-चुल और यह गारियरा सब्सक्राइब करती है कि भूमी रेलबे की हो यहां पर अबेडू करके यहां पर परवार रहा रहा थे और उनको भणाई जा रहा है जिसके लिए तरफ से पूरी तैयारी कर लिए गई पिर आले मामला सुप्रीम कोड गया है जहां पर याजिका करताओं की तरफ से यहां पर बरश्ट करेंगे तो कहीं न कहीं यह मामला फिराल सरकर्वी बना हुआ है और देखने बाली बात यह होगी कि अगर अतिकर्मन हुआ है तो कैसे हो गया है अगर भूमी रेलबे की तो अब तक रेलबे क्यों सांद्र बैठी हुई थी और सबसे मैट पूर बात है कि अबता हुन से जाना था बहां पर तीन सरकारी स्कूल कैसे बन गया है बहां पर फोगातार को घेरते नजर आ रहा है प्रदशन कर रहा है वही सरकार का इस मामले पर कहना है कि जो भी सूप्रीम कोड का पैसला आए गा उस पर अमल किया जाएगा ही जिंग पर नंजरी नी में माभला के नियुक्त करे तुछ में जो पच्छकार के बात करें तो यहाँ पर यह पच्छकार रेल्वे है दूसरे पजचकार वहाँ पर हाई और अधिकर्मान हुआ है पर सबसे में बात यहां गवर्मेंट की भूलिका भी यहां संदेपन है कि यहां पर किस तरह आज अधिकर्मान हो गया है वहां बाद भी बना देगा बहां चुनाव भी हुए इसके बाद बाद बीज मंदर बन गए बीज मजजरी बन गई इसकूल तुमान तरह कि पसनिया पर सरकारी अमिले पर भी एक स्थरह वहां पर आठिकमल किया गया है तो बहां पर सरकारी ब्योस्ता कैसे काबेज हो गई यह मेटपूर वहां पर चर्चा हो गई और मिखाल से परसार भूजर्ण बरस्त वकील है सुप्रीम कोड में आजका करता को तब स्याद यहीं इपाद दिखुष देने वाले होंगे तमाम जानकारे के लिए बहुत बहुत धनिवाद आपका गवर्भ कानपूर में बैलेट से होगे MLC चुनाओ नौममत्तदान केंद्र बदले गया है आज से शुरू होगे नामांकन कमिशनर कार्याले में तीन बज़े तक नामांकन होगा 12 जनवरी तक नामांकन तेरक और नामांकन पत्रों की जाच कानपूर में बैलेट से होगे MLC चुराओ अबर कानपूर से आ रहे हैं जहां नौमत्तदान केंद्र बदले गया आज से शुरू होगे नामांकन पत्रों के जोड़ेंगे उपेंद्र कानपूर में बैलेट से चुनाओ होगा आज से नामांकर प्रक्रिया शुरू हो चुकी है जो जो पर कानपूर में है जो जिसके चुना होने लेगर जिसके उसके इस सब्सक्राइब उनकी पूरी सरगहरमी नियुक्त आई जाई एक नौ मतदान केंद्र बदले गए हैं और क्या कुछ तैयारियां की गई हैं इसको लेकर पूरी सुरच्छा वेस्ता कर लेगी है किस तरीके चुनाओ करना है किस तरीके चुनाओ करना है वो पूरी त्यारी अखोच हुए है तमाब जानकारी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद आपका लखनाओ में महाकुम से पहले रोडवेश प्रिशासन खरीदेगा पांच हजार बसे वर्ष दो हजार पच्चीस के महाकुम से पहले बेड़े में शामिल होंगी बसे इस साल एक हजार अगले करीब तीन हजार बसे खरीदी जाएंगी बाकी शेस उसके अगले वर्ष खरीदने की योशना बनाई जा रही है कबार बसों को बेश कर नई बसे खरीदने की योशना तेज हो गई है और इस कबर पे अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ेंगे विवेक महाकुम से पहले रोडवेज प्रशासन खरीदेगा पाँच हजार बसे देखे नंदनी उत्तपते परिवन निगम दरा एक बड़ा फैसला लिया गया है मांग मेले को लेकर मांग मिला जो हर वर्ष जो है इलहाबाद के संगह में तक पर लगता और लाखों की संख्या में जो है स्रदालू जनवरी 6 से लेकर 18 फरोरी तक जो है मांग मेले में आते हैं डुपकी लगाते है और अगर मताद की बसंद पच्यमी से लेकर खिचड़ी से लेकर बसंद पत्यमी के दुए यहां पर सन्दालू की लाको भीड लगती है सबसे पहले साही स्नान होता है निसके बाद इस सारे दालुों के लिए ये स्नान खोल दिया जाता है हम बात करें कि उत्तोपते सरकार लगतार माग मेले को लेकर कई प्रकार के अम फैसले ले रही है यहीं उत्तव्त परिवन निकाम के तुरह 5,000 बसे जो है पर चलाने की बात कही जा रही है और कुल 2800 नई बसे चलाने की बात कही जा रही है अगर देखा जाए तो 200 अत्रिक्त बसे भी रियर्व किया जा रहा है लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि जो पूरानी बसे हैं उनक पर देखना पर देखना पर देखना पर देखना जिम्मा बन जाता है जिसको लेकर पर देखना आगे बढ़ रही है अच्छी पहल कर रहा है माग मेले को लेकर तो यह थी रोडवेज प्रशासन की तरफ से तयारी महाकुम मेले को लेकर और क्या कुछ स्यारियां की गई है देखिए नई बसे चलाने की बात कही जा रही है 200 बसे जो है रिजर्व रखी गई है ताकि किसी अपातकाली निस्तिती में उन 200 बसु का इस्तमाल किया जा सके इसके बाद जो पुरानी कबाड़े बसे हैं उनको बेज उनको बेज कर नई बसे खरदने की जिम्मदारी वीत के पहले वह दो बार वीदियो कानफेन्स के जरिये वहां के कमिशनर से माग मिले की तैयारी को जाजा लेने के लीए वहां पर उपस्ति थे लगातार समिच्छा कर रहेते लेकिन आज करीब एक बतेवर वहां पर पहुचेंगे हैं सारी यस्तितियों का जाजा लेंगे ongoing कायर करम है जहां प्लाइन माइनिक दूब की लागा डूपकी लिए तो किसी बगआर विदा का साथ सामना ना करना पड़िए बसों चीमतर की बैश्टा होतीयों कैंने की बैसा होतीय। रुकने की बैस्ता होतीय उसको लेकर समिच्चा करेंगे उसके लेकर प appearance करेंगे और उसके बाद बात्चित करने के बाद आठ वर्य के करीम लखनाओं के लिए लखनाओं पहुंच जाएंगे अपने आवाब से पहुंच जाएंगे तमाब जानकारी के लिए बहुत बहुत धनिवाद आपका विवेक रुकते हैं छोड़े से ब्रेक के लिए बने रहे हमारे साथ देखते रहे हैं प्राइम टीवी